Hello friend, welcome to my channel. आज हम पुराने Jeans Aur Dupatte की मदद से आज बहुत ही सुंदर सा न्यू पैटर्न में ड्रेस बनाएंगे। तो सबसे पहले हमें जीन्स में कटिंग करनी है। कटिंग करने के लिए हम जीन्स को ऐसे बराबर करेंगे। जीन्स को बराबर करने के बाद अब हम यहाँ पर ये देखिए, यहाँ से हमें स्केल की सहायता से ऐसे लाइन अप करना है। अगर आप फटे पुराने जीन्स से रिलेटेड ड्रेस बनाना चाहते हैं तो प्लीज़ हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। आप कमेंट करेंगे तो मैं इस टॉपिक पे और भी वीडियो अपलोड करूँगी। अब हम यहाँ से जीन्स को कट कर लेंगे। कैंची पे ज़्यादा जोर ना देते हुए हमने कपड़े को सिंगल सिंगल करके ऐसे कट किया है दो बार में। ये वाले कपड़े को हम साइड में रखेंगे, इसका कुछ हम नया चीज़ बनाएंगे तो आपको बताएंगे। अब ये वाला जो हमारा कपड़ा है इसमें हमें किनारे के साइड से रेसे निकाल लेने हैं। ये देखिए, किनारे के साइड ने साइड में हमने अच्छे से रेसा निकाल लिया है। बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी रेसा निकाल लेना है जीन्स के कपड़े में। आगे और पीछे की साइड में दोनों कपड़े में हम रेसा निकाल लेंगे। अब जो हमारा दुपट्टा था वो लेंगे। दुपट्टा में फ्रेंड मेरा ये बॉर्डर जैसा डिज़ाइन बना हुआ है, तो मैं क्या करूँगी, ये जो बॉर्डर का डिज़ाइन है ये मैं ले लेती हूँ। दोनों साइड का मैं बॉर्डर लूँगी। अगर आपके सूट में ये बॉर्डर वाला पैटर्न नहीं है तो आप सिंपल कपड़े को भी यूज कर सकती हैं। यहाँ पर हम 10 इंच की चौड़ाई नाप कर टिक लगाएंगे। 10 इंच की चौड़ाई नाप कर टिक लगाएंगे और यहाँ से कपड़े को कट कर लेंगे। दुपट्टे के दोनों साइड का जो बॉर्डर है हम उसे 10 इंच की चौड़ाई नाप कर कट कर लेंगे ऐसे। अब इन दोनों कपड़े को हम ज्वाइंट करेंगे। तो ये देखिए, ऐसे हमें ज्वाइंट करना है दोनों कपड़े को। ये बहुत ही इजी तरीका है पुराने से पुराने कपड़े को नया लुक देने का। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हम कपड़े को सीधा करेंगे और ये देखिए, यहाँ किनारे की साइड से ऐसे हमें कपड़े को फोल्ड करना है और एक बराबर में सीधी सिलाई चला देनी है। ये जो हमने कपड़ा फोल्ड किया है, आप अपने हिसाब से इस कपड़े को फोल्ड कर सकती हैं। अगर पतला पाइपिंग की शेप में आप फोल्ड करना चाहती हैं तो पतला पाइपिंग की शेप में भी आप फोल्ड कर सकती हैं। अब ये देखिए, कपड़े के दूसरे साइड से हम ऐसे चूनट बनाएंगे। बड़े-बड़े पैटर्न में हम ऐसे चूनट बनाएंगे। अगर आपके पास कम कपड़ा है तो आप छोटे-छोटे पैटर्न में भी चूनट बना सकती हैं।
इस तरीके से चुनट बनाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हम यहाँ से ये धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद हमें इस चुनट को जो हमारा जीन्स का कपड़ा है उसमें ज्वाइंट करना है। अगर आपको हमारी ये सिंपल सी ट्रिक पसंद आए तो प्लीज़ हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ये रहा हमारा जीन्स का कपड़ा। जीन्स के कपड़े में अब हम चुनट को ये देखिए यहाँ से ऐसे ज्वाइंट करेंगे, चुनट को ऐसे घुमा लेंगे। ये देखिए यहाँ किनारे की साइड से हम चुनट को ज्वाइंट करेंगे। ये देखिए पॉकेट की साइड से चुनट को ऐसे लगाएंगे और यहाँ ऊपर की साइड से सिलाई चला लेंगे। जब आप चुनट को गोल शेप में लगा लेंगे तो आपका बहुत ही सुंदर सा न्यू मॉडल स्टाइल में आपका स्कर्ट बनकर तैयार होगा, जो कि बहुत ही सुंदर लगेगा। तो ये देखिए हमने गोल शेप में चुनट को लगा लिया है। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने दोनों कपड़े को ज्वाइंट करके स्कर्ट बनाया है, जो कि बहुत ही सुंदर और यूनिक डिजाइन लग रहा है। आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा।